Radhe Krishna Unnati Krishna boutique में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में हम बनाएंगे छः नंबर के लड्डू गोपाल जी का मुकुट। उसको थोड़ा सा हमने पगड़ी का लुक दिया है, तो चलिए हम बना लेते हैं। ये देखिए, मैंने ये कपड़ा लिया है, अस्तर लिया है, जो लड्डू गोपाल की ड्रेसों में लगा हुआ होता है बाजार वाली में, वो थोड़ा सा टाइट होता है। ये देखिए, मैंने इस तरीके से वीडियो में दिखाया है, उस तरीके से आपको लेना है। और मैंने एक पेपर डाला है उसमें कार्ड का टुकड़ा, और मैंने मैंने सिर्फ इस तरीके से आपको दिखाया है। हम मुकुट का बेस इस तरीके से अंदर वाला बना सकते हैं। ये मैंने बना के पहले से रखा है। इसकी चौड़ाई सवा इंची लिए मैंने, लंबाई इसकी हमने साढ़े दस इंची रखी है। तो चलिए बना लेते हैं अब। ये देखिए, मैंने ये कपड़ा लिया है, सीफोन जॉर्जेट का कपड़ा है, बहुत ही मुलायम कपड़ा है। इसके ऊपर मैंने अस्तर रखा है। ये देखिए, अब हम इसको कट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने कपड़े को पलट लिया। अब हम इसको सिलेंगे। अस्तर के कपड़े को हमें ऊपर की साइड में रखना है और इस पर हम एक सीधी सिलाई कर लेंगे। तो चलिए मैं सिल लेती हूँ। ये देखिए, मैंने इसको सिल लिया है और पिन की सहायता से हम इसको सीधा कर लेंगे। ये देखिए, मैंने इसको सीधा कर लिया है। ये देखिए, अब हम इस पट्टी को इसके अंदर डालेंगे जो हमने अस्तर और काट के टुकड़े से बना के रखी है, इस तरीके से। ये देखिए, हमने इस पट्टी को अंदर डाल दिया इसके। ये दोनों कॉर्नर पे हम सिलाई कर लेंगे। अब हम अपने लड्डू गोपाल के सिर से नाप लेंगे। ये देखिए, मैंने नाप लिया है। आराम से हमारे लड्डू गोपाल के ये मुकुट आ जाएगा। इस तरीके से हम इसको सिल लेंगे सुई और धागे से। ये देखिए, मैं चार जगह इसमें टाँके लगाऊंगी।
ये देखिए, अब हम बीच में टांके लगाएंगे। ये देखिए, इस जगह पर भी हम टांका लगा लेंगे। ये देखिए कितनी आसान तरीके से ये मुकुट बनता जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको इसको बनाने में। वीडियो को देखते जाएं और मुकुट बनाते जाएं। तो चलिए हम बना लेते हैं। अब हम इस कपड़े को, पट्टी को अंदर की साइड में पीछे को फोल्ड करेंगे इस तरीके से। ये देखिए, अब हम इधर भी टांका लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से मैं इसको टाँक लूँगी। तुरपन की तरह हमें इसको टाँकना है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाए, आप लोग नई नई वीडियो देख पाएँ रोज़। तो चलिए हम बना लेते हैं इसको। ये देखिए कितना सुंदर सा बन गया है मुकुट। इसको हम पगड़ी भी बनाएंगे और मुकुट भी। ये देखिए, अब हमने ड्रेस पहना दी है अपने लड्डू गोपाल को। ये कपड़ा लिया है मैंने, साढ़े आठ इंची लंबाई है इसकी और डेढ़ इंच चौड़ाई है। ये देखिए, इसकी चौड़ाई सवा इंची है और लंबाई इसकी साढ़े आठ इंची है। दोनों कपड़े वैसे बराबर होने चाहिए, एक कपड़ा मेरा छोटा है चौड़ाई में। अब न हमने ये ग्लू से चिपका लिए दोनों कपड़े। ये देखिए, अब हम इसको इस तरीके से ग्लू लगाएंगे और मुकुट के ऊपर चिपका देंगे इस तरीके से। ये देखिए, अब हम इस तरीके से ग्लू लगा के इसको चिपका देंगे। अब हम हल्के से इसमें अंटे लगाएंगे, ज़्यादा हमें ताकत नहीं लगानी है, और इसको ऐसे मोड़ते जाएंगे और चिपकाते जाएंगे।
कितनी प्यारी सी पगड़ी बनके तैयार होगी और मुकुट भी। इसको बनाना कितना आसान है, आप लोग देख रहे होंगे। अब हम इस कपड़े को यहीं पे कट कर देंगे। पूरे मुकुट पे हमें ये कपड़ा नहीं घुमाना है, बस इतना सा ही रखना है। आधे हिस्से में हमें पगड़ी का लुक देना है इसको। तीन बार हमें ये अंटे वाली पट्टी लगानी है। ये देखिए, दोबारा से हमने लगा दिए और तीसरी बार और लगाएंगे हम। ये देखिए, इस तरीके से ऐसे चिपका देंगे और इसको लगा देंगे। ये देखिए, ये देखिए एक साइड से लग रहा है बिल्कुल कि हमने पगड़ी बनाई है। अब हम इसके ऊपर चैन लगाएंगे। इस साइड से हमारा ये मुकुट बन जाएगा। तो चलिए हम चिपका देते हैं इसको ग्लू से। इस जगह पर हम इनको चिपकाएंगे। ये देखिए, तीनों लड़ी हमने चिपका दी है। अब हम इसके ऊपर फूल लगा देंगे। ये देखिए, इनको चिपका देंगे ग्लू की मदद से। आपको ये पगड़ी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आशा करती हूँ वीडियो को आपने एक बार पूरा ज़रूर देखा होगा। ये देखिए कितना प्यारा सा सुंदर सा पगड़ी मुकुट बन के तैयार है। आप भी अपने लड्डू गोपाल के लिए इस तरीके से मुकुट बना सकते हैं। मुकुट को डेकोरेट करने के लिए जो आपके पास जो भी चीज़ है उसी से डेकोरेट कर लें। ये देखिए कितना प्यारा सा मुकुट लग रहा है हमारे लड्डू गोपाल जी का। राधे कृष्णा।